मोदी सरकार ने चीन के साथ सीमा विवाद में हुई हिंदुस्तानी सैनिकों की शहादत पर देश को गुमराह किया और असल वस्तुस्थिति को छिपाया। प्रधानमंत्री, गृह मंत्री एवं रक्षा मंत्री के लगातार बदलते बयानों से साफ जाहिर होता है कि मोदी सरकार ने देश के साथ झूठ बोला। प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता दीपक शर्मा ने कहा कि राष्ट्रवाद का मतलब देश से झूठ बोलना नहीं है। मोदी सरकार ने चीन के साथ सीमा विवाद में कोताही बरती है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान की खुफिया एजेंसी रॉ की नाकामी है। इसके लिए रॉ प्रमुख अजीत डोभाल दोषी हैं, उन पर कार्यवाही की जानी चाहिए। अगर रॉ ने सही समय पर सूचनाओं को एकत्रित किया होता तो हिंदुस्तान के जाबांज सैनिकों को शहीद होने से बचाया जा सकता था।
राष्ट्रवाद का मतलब देश के साथ झूठ बोलना नहीं होता है। चीन और भारत का सीमा के ऊपर हुआ विवाद जो है, उसमें जिस ढंग से देश के सामने मोदी सरकार ने झूठ बोला है, चाहे वो प्रधानमंत्री हो, गृह मंत्री हों या रक्षा मंत्री हों, जिस ढंग से देश को गुमराह किया है, ये सचमुच में निंदनीय है और भारतीय जनता पार्टी के छद्म राष्ट्रवाद को दर्शाता है। ये राष्ट्रवाद का मतलब ये नहीं है कि आप देश के साथ झूठ बोलो। हमारे सैनिक शहीद हुए हैं और आप कहते हैं कि ये सैनिक जो हैं वो चाइना के सैनिक जो हैं वो हमारे यहाँ पे नहीं आए। इस तरह का विवादित बयान देकर कभी एक बात कहकर, कभी दूसरी बात कहकर, कभी तीसरी बात कहकर हर रोज़ बयान बदल रही है सरकार, जिससे साफ जाहिर होता है कि देश को गुमराह किया जा रहा है।
इस गंभीर कोताही के लिए अजीत डोभाल को इस्तीफा दे देना चाहिए। अब जब सैनिक शहीद हो चुके हैं तो भाजपा के केंद्रीय नेता बार बार बयानबाजी बदलकर देश को गुमराह कर रहे हैं। मोदी सरकार का ये कहना है कि भारतीय सेवा में कोई अतिक्रमण नहीं हुआ, अपने आप में विरोधाभासी है। दीपक शर्मा ने कहा कि इस झूठ के लिए मोदी सरकार को देश एवं शहीद सैनिकों से माफी मांगनी चाहिए। कांग्रेस प्रवक्ता ने कहा कि इस झूठ से भाजपा का राष्ट्रवाद सामने आया है, जिसकी कांग्रेस पार्टी कड़े शब्दों में निंदा करती है। पीएलटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।